संगीत जो है ये मेरी मजबूरी है, हम लोगों की मजबूरी रही है कि हम इसको बहुत कॉमर्शियल बना दिए। लेकिन आप ये सोचिए कि जब तक अपने बैठे, अपने अंतरात्मा में बैठे हुए परमात्मा को आप श्रृंगार नहीं करेंगे, उनकी आराधना नहीं करेंगे, उनका आवाहन नहीं करेंगे, तब तक आप संगीत कैसे कर रहे हैं? ये रटा हुआ तोते की तरह, मशीन की तरह गाना बजाना हो रहा है आजकल। कहीं से कोई प्रेम नहीं है, आंतरिक प्रेम नहीं दिख रहा है उसमें कि कहीं डूबे हुए हैं। तो हम लोग तो जब भी कभी गाए तो हम अब पहले अपने गुरु का स्मरण, माँ सरस्वती का स्मरण वो करते हैं, फिर उसके बाद जो राग गाने जा रहे हैं उससे प्रार्थना करते हैं, क्योंकि राग से बड़ा हम नहीं हैं। तो राग की प्रार्थना करते हैं कि हे बिहागड़ा, आज आप स्वयं आके हमारे अंदर से गाएं और हमको रास्ता दिखाएं, हे बिहाग। तो ऐसे प्रार्थना करते हैं। अब हो सकता है कि लोगों को ये नहीं भी भाए, लेकिन हम अपनी बात कर सकते हैं। हमें दूसरों के लिए क्या कहना है, दूसरे भागे जा रहे हैं और सब इतने तेज़ी से भाग रहे हैं। अब तो ऐसा हो गया कि जैसा सारा कुछ कंप्यूटराइज गाना बजाना है, बटन दबा दो ये वाला तान आ जाएगा, ये वाला सरगम कर लेना है। सब राग में एक ही जैसा पैटर्न का तान मारा जा रहा है, एक ही जैसा तिहाई मारा जा रहा है। अरे हर राग का स्वरूप अलग है, हर राग का कैरेक्टर अलग है। दरबारी गाइएगा तो दरबारी की तरह उसको गाइए। इतना विशाल व्यक्तित्व तो है दरबारी का, मालकोस गा रहे हैं, श्रृंगारिक है, भक्ति है, तो उसमें भक्ति और श्रृंगार दोनों आना चाहिए। तो रागों का एक स्वरूप पहले जान लीजिए, और किस बात की जल्दी है। जितना आपको मिला हुआ है आयु, उतने में अगर आप होश में गाना बजाना करेंगे तो शायद वो आज भीमसेन जी को क्यों लोग याद करते हैं, इस 75 साल का इनिंग खेल के गए पंडित रविशंकर जी को क्यों याद किया जाता है, 80 साल का इनिंग खेल के गए पंडित बिरजू महाराज जी अभी गए हैं, तिरासी चौरासी साल का, 80 साल का इनिंग खेल के जाए गए जसराज जी हैं, लता जी हैं। आप ये देखिए कि इन लोगों ने कितनी बड़ी बड़ी पारियां खेली हैं। ये हमारे, आप जब तक टेस्ट प्लेयर नहीं बनिएगा, ये वन डे ट्वेंटी से नहीं होगा काम आपका। आपकी पहचान तब बनेगी जब आप टेस्ट में बैटिंग करेंगे। और एक ही जगह पे आपको कलकत्ता बुलाया जा रहा है तो 10 बार उस कॉन्सर्ट में गए गाने के लिए, तब तो आपकी पहचान है कि आप कहाँ कुछ वजूद रखते हैं। हाँ भैया, एक बार बुला लिए गए, उसके बाद फिर किसी ने पलट के पूछा भी नहीं।
तो अपनी विद्या से, अपनी विनम्रता से उस चीज़ को ऐसे कायम करिए कि हर जगह से हर समय बुलावा रहे। तो इन सब चीज़ों का एक संस्कार भी डाला जाता है और सही मार्गदर्शक गुरु मिल जाए तो शायद आपको रोके रखेगा। हमारे पिताजी बोलते थे कि बेटा बेलगाम घोड़ा मत बनना, लगाम वाला घोड़ा बनना।